कॉंग्रिस और ब्यस्पी के जरी मुद्दे को ठाई जाने के बाद केंप्रे मंत्री मुख्तार अब्बास नक्वी ने राजुसभा में कहा कि किसी भी राजे में हिंसा निंदनीय हैं और हम इसे जायज में ही ठहरा रहे मद्रप्रदेश सरकान ये तुरंट कारवाई की है इसे पहले ब्यस्पी अध्यक्ष मायावती और कॉंग्रिस नेता गुलाम नभी आजाद ये मुद्दा राज्यसभा में उठाया मायावती ने कहा कि बीजेपी महिलाओं के सम्मान में बीजेपी मैदान में का नारा देती है लेकिन बीजेपी के राज्ये में ही महिलाए दीव की अफापर प्रतारित की जा रही है गुलाम नभी आजाद ने कहा कि गो रक्षा होनी चाहिए लेकिन उसे बहाना बनाकर दलित और मुस्लिमानों को तागिट करने के खिलाब हुए वो द्वार सुभाज छटर्फोर से विभायक करतार सिंग तन्वर के धर दफ्तर और फाम हाउस पर आएकर विभाग ने चाह पिमारी की है दिल्ने में 11 जगाओं पर आयकर विभाग सर्च ओपरेशन कर रही है। करतार सिंग तनवर की 20 कम्पनियां हैं जो जांच के दाइरे में हैं। आयकर विभाग को श्रिकायत मुलीथी की सरकारी नौकरी से बी आर एस लेने के बाद तरतार सिंग तनवर ने प्राफ़ती के काम में कड़ोर रुपए कमाये हैं। चापिमारी की ख़बर सुनते ही कई आपकारिकर्ता उनके आवाज के बाहर एकटा हो गए। उन्होंने केंडु सरकार के खिलाफ नारे भी लगाए। परिवहन मंत्री सतेंद्र जैन ने चापिमारी को लेकर केंडु अबीजेपी बनिश्वा मसादा है। उन्होंने कहा IBCDI, EG सबे को लगाया हुआ है। मेरा निवेदन है कि सब को अलग से भर्ती कर ले इस काम के लिए। ताजमामला परिवहन मंत्री सतेंद्र जैन से जुड़ा है। उनके विभाग के विशेश आयूत इंदू शेक्खर मिश्वा ने LG नजीर जंख को चुछी लिखकर जैन पर बत्तमीजी का आरोप लगाया है। यही नहीं इसके साथ ही वैज चुछी पर भी चले गए हैं। स्पेशल कमिश्वर के पद पर टैनाथ इंदू शेक्खर मिश्वर उनिफुतरानवे बैच के दानिक अधिकारी है। उनका आरोप है कि मंत्री सतेंद्र जैन ने सुमवार 25 जिलाई को उनके साथ बखसलू की थी है। मिश्वा ने LG को भेजी सिकायत में कहा कि मंत्री जैन में साम साड़े च्वार बजे एक एमरजेंसी मीटिंग बिलाई थी। ये मीटिंग शॉर्ट मोटिस पर बिलाई गया। जिसमें प्वेपर सिच्ची मेंखीत हो सके और फिर मीटिंग को संबार के लिए स्थालिक कर दिया गया। प्रिष्णा कनासक्त के संधीतार है और उहें संस्कृती में समाजिक समरस्ता को कायम करने की दिशा में काम किया। रमन मेक्सेस अवाद हर सार दिया जाता है। इसकी शुरुआत फिलिपिन्स के राश्चेपती रमन मेक्सेस के नाम पर दिया गया। जिन्होंने एशिया प्रिष्णा के लिए तमाम कानी की दिशांकर सिंग की एक तस्रीर सामने आई हैं जिसमें वो जेव घर में बाबा बेधनाद के दर्शन करने पहुंचे हैं। देशरंकर सिंग ने मंदिर में दर्शन किये और पूचा भी की है। इसके बाद B.S.P. सुप्रीमो और पूर्वो मुख्यमंत्री मायवती ने आरोफ लगाया है। मायवती ने इसे लेकर बीजेपी पर हमला बोला है। उन्होंने बोला है कि भले ही बीजेपी ने उन्हें प अफ्तारी और इंचारी किया है। वरंच के खिलाब देश्टंकर इलाबाद हाई कोट जा चुके है। जो आप सोते खिलेश्टे हैं, बल्झी संपने वोखोते हैं, जो आपको सोने ही देगे। कलाम हमेशा युवाओं से किछेथे, अलग धन से सोचने का शाहस पना जरूरी है। अविश्कार का साहस करो, अज्यात परफ़ चलने का साहस करो, असंभश को खोजने का साहस ये वो महान गुन है जिनके दिशा में तुम अवश्य काम करें NADA की सुनवाई से पहले सामने आया है कि एक शक्स ने नर सिंख के खाने में कुछ पाउटर मिलाया WFIR ध्यक्ष ब्रिज भूशन शरन सिंग ने बताया कि रसोये ने उस शक्स की पहचान भी कर ली है संदिक दशक्स एक अंतराश्ट्री रेसलर का छोटा भाई बताया जाता है इस मुद्धे पर भी NADA में चर्चा होने की उमीदे हैं दूसरी और प्रवीन राना का नाम भेज़ जाने के बाद भी नर सिंख यादव की उमीदे पूरी तरह खत्म नहीं हुई एक उमीद ये है कि अगर NADA से उन्हें हरी ज़ंडे मिलती है तो WFI उस रिपोर्ट के अधार पर पैसला लेगा नर सिंख का नाम UWW को दोबारा भी ज़ज़ आएगा पिछले सुनवाई में सुप्रीम पोछने काहता कि नाथुराम गोटसे ने गांधी जी को मारा RSS के लोगों ने गांधी जी को मारा इन दोनों बातों में बहुत पर्ख है जब आप किसी वेक्ति विसे इसके बारे में बोलते हैं तो सतर्क रहना चाहिए आप किसी की सामोहिक निंदा नहीं कर सकते हम सिर्फ ये जांच कर रहे हैं कि राहुल गांधी ने जो बयान दिये क्या वो मानधानी के दायले में है या नहीं दरसल गुजरात के उना में रित गाय की खाल उताने पर दलित लिवको कोकार से बांध नगद कर पिटाई किये जाने के बाद राहुल गांधी दुआरा वहां किये गए दौरे और उनसे मुलाकात के दौरान 46 वर्षिय कॉंग्रिस उपाध्यक्ष ने ठानी अस्पताल में एक महिना को गले लगाया रमाबेन मुच्छाडिया नामक इस महिना के बारे में बता चला है कि रहे इननी उसे किसी भी फ्रेडिस की रिक्तदा नहीं थी 55 वर्षिय महिला का अपराधिक रिकॉर्ड रहा है जिनने एक बिल्डर से जबरन वसूली के लिए फोन करने दंगा और सरकारी अधिकारी के काम ने बाधा डालने जैसे मामने सामिल है कोट्स निखा था कि जब तक आप पैसान नहीं जमा कराते तब तक हम आप की आख्षी का पर सनवाई नहीं करेंगे गौर तलब है कि सुप्रीम कोट्स नौईडा एक्सप्रेस वेपर बनी एमरलेज कोट्स की 44 मंजली दो टावरों के मामनों की सनवाई कर रहा है इलाबाद हाई कोट्स ने दोनों टावरों को अवेद घुशित कर गिरानी के आदिश दिये थे लेकिन बाद में सुप्रीम कोट्स ने हाई कोट के पैस्टे फर रोख लगा दी थी सुप्रीम कोर्ट में 14 फिस्दी ब्याज के साथ खरीडारों को रक्रम वापिस करने के लिए कहा था कलवित्य मंतरी अरुण ज्येटनी ने राजियों के वित्य मंतरियों से बैठकी जिसमें कई राजियों के ज्येस्टी के मौझूदा प्राभणों पर अर्सहमती जताने के बाद सरकार इस हफ़ते ज्येस्टी को सदन में नहीं लाईगी सरकारी सुत्रों का केना है कि इस हफ़ते एक बार खिर सभी दलोग हसकर कॉंग्रेस से बात की जाएगी और अगले हफते बिल पेस करने की कोशिश होगी राजय के साथ वैठक में इस सिधान्त पर सहमती बनी है कि जो यस्टी दर मौझूदा स्तर से कम रही चाहिए दरसल कई राजयों में ये टैक्स लगाया गया है दरसल दिली पुलिस में बुराडी की 14 साल की रेपीडिता की पहचान जाहिब करने के आरोप में उनके खिलाफ मामना दज़ किया है दिली पुलिस ने स्वाती मालीवाल के खिलाफ धारा 228-1 के तहएट F.I.R. दज़ की है इसके जवाब में स्वाती मालीवाल ने ट्विट करते हुए दिली पुलिस पर बेबुनियाद F.I.R. दज़ करने का आरोप लगाया है मालीवाल ने लिखा है कि दिली महिला आयोग ने 14 साल की रेपीडिता के मामले में बुरारी पुलिस को नोटिस भीज़ा था आज कुछ उनियन के सदस्य दिली के सियम अर्विंद के द्रिवाल के धर के बाहर प्रदर्शिन भी कर सकते हैं दरसल आप बेस्ट काप सर्विस पर रोख की मांग को लेकर हरता आपी जा रही है आटो टैक्सी वालों की मांग है की बिना लाइसेंस के चल रही कैब से वाइब बन हो और अवेज इ रिक्षाओं पर कारवाई हो दिली में नई टैक्सी पर मिच ज़ाल ना हो दूसरे राज्यों के आटो टैक्सी पर दिली में लगे रो इसके साथ 32 आपन की मिलकर इस योजना को अंजाम दे में में जुटे हुए थे ये खुलास एनाये की चार्ज शीट में हुआ है एनाये चार्ज शीट के नुसार सुराजुद्दीन हनी ट्रैप के जाल में पसकर इस खौफनाक वारदात को अंजाम देने जा रहा था केन्या की एक लड़की कनीता मिना ने इस प्यार का छासा दे कर अपने जाल में पसा लिया था यह लीदिया जाकर इस लड़की से श्चाब करना चाहता था स्राजदीन उस लड़की से श्चाब कर के जन्नत पाना चाहता था मुंबई ब्लास्ट के लिए तिकुने की एक 16 साल की लड़की का भी बेन वड़क करके उसे तक्षण्rió की बना रहा था रिंपा हल्दर के तिता अनिल हल्दर ने सिक्रिम कोच में या चिका दाखी थी है कोली और पंधेर दोनों ही अन्नेक हट्याओं के आरोपी है और रिंपा हल्दर मामने में उन्हें मौत की सजा सनाई गई रही थी हाला कि 11 सगंबर 2009 को इलाबाद हाई कोस ने पंधेर को वरी करते हुए कोली की सजा बरकरा रखी थी अदालत ने सपश्ट किया था कि इस पैसले का दूसरा संबंधित मामलों पर कोई असन नहीं होगा पुलिस की कड़ी सुरक्षा के बीच फरार हुआ ये अपरादी पेस्बुक के जरीय लगाता पुलिस महिक में खोच चनौती देते हुए अपराद को अंजाम दे रहा है किसी भी वारदात के अंजाम देने से पहले ये सोशल मीडिया में उसका एलान करके खुलियाम चनौती देता है हाल ही में इससे एक बाद फिर पेस्बुक पर सेटिस अपडेट करके दस दिनों के अंगर एक और वारदात को अंजाम देने का पास कही है पाच लाख रुपाई के इस हिनामी बदमाश को पकेने के लिए कई ITS अभिकारी और 20,000 से अधिक जवान लगे हुए है लेकिन अभी भी वो इनके गिरफ से बाहर है यूपी के संगम नगरी इलाबाद वी भी ऐसा ही एक पोस्टर लगाया गया है इस पोस्टर में बसपा पनिसान असाते हुए मायावती को सुपनखा और बीजेपी से निस्कासित नेता देर्शंकर की पत्री स्वाथी सिंख को दुर्गा बताया गया है इलाबाद के सिविल लाइन में लगे इस पोस्टर में लिखा है कि बेटी के सम्मान में समाज उतराब मैदान में ये पोस्टर आरक्शन मुक्त महसंदराम नाम के एक संदठन की तरफ से अनुराग शुकला नाम के छात्र नेता ने लगाया है इस पोस्टर में मायावतीन असिमुद्वीन सिद्गी पूर्वर बस्पानेता स्वामी प्रसाद मौलेया पन्मिसान असादा गया है